Hello everyone, welcome to your own education channel Toppers Stop. I am Doctor Kanishka है। Guys, UPPCS 2019 pre result out हो चुका है। जिसने वो रिजल्ट नहीं देखा है तो मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे रही हूँ, आप प्लीज़ उसको क्लिक कीजिए और अपना रिजल्ट देख लीजिए। तो देखिए, जब 2019 का प्री रिजल्ट आउट हो चुका है और 2020 पीसीएस जो प्रीलिम्स है आपका वो जून में होने वाला, I think twenty first June जो है उसकी नोटिफाइड डेट है। तो यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट होंगी चीज़ें 2019 में जो कैंडिडेट्स क्लियर नहीं कर पाए due to changing pattern of UPPCS, तो अब वो क्या कर सकते हैं, किस तरीके से वो बेटर तरीके से इस एग्ज़ाम को क्लियर कर सकते हैं। तो देखिए, इस बार क्या चीज़ देखी गई थी कि यूपीपीसीएस ने यूपीएससी वाला थोड़ा सा पैटर्न फॉलो करा था, लाइक कंसेप्चुअल क्वेश्चंस आए थे और जो यूपी रिलेटेड जो क्वेश्चंस थे वो बहुत कम थे। तो आपको देखिए यहाँ पे गाइस स्ट्रेटेजी किस तरीके से फॉलो करनी है, ये कॉमन सी चीज़ है कि जब एग्ज़ाम्स का पैटर्न बढ़ने लगता है, कैंडिडेट ज़्यादा अप्लाई करने लगते हैं, तो वो एग्ज़ाम टफ होता जाता है। और आपको पता है कि यूपीएससी is the toughest exam जो सिविल सर्विसेज का आपका होता है। तो आप इस बार उम्मीद कर सकते हैं कि यूपीएससी वाला पैटर्न, जैसे यूपीएससी भी अपना पैटर्न एप्लीकेशन बेस करता जा रहा है, तो जो यूपीपीसीएस है वो अपने पैटर्न में कंसेप्चुअल क्वेश्चंस जो है वो और ज़्यादा इंट्रोड्यूस करे। तो आपकी स्ट्रेटेजी क्या होगी इसके लिए? देखिए, सबसे पहली बात तो अगर आप खाली फैक्ट्स पे बेस काम करते हैं थे अब तक, आप सोचते थे कि मैं बस फैक्ट्स रट लेता हूँ, किसने क्या किया, कौन से आर्टिकल में क्या है, तो say big no to this thing. आप खाली फैक्ट्स के ऊपर डिपेंड नहीं होंगे। अब आप चीज़ों को जाके समझेंगे कि किस तरीके से क्या हुआ था। बुक लिस्ट जो है वो यूपीएससी वाली ही आपकी होगी। बुक लिस्ट की मैं एक सेपरेट वीडियो बता दूंगी किस तरीके से करना है। जो आपको सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंटली करना है, चीज़ों को इंटरलिंक करके पढ़ना है। मतलब अगर गवर्नर ने कोई काम किया, ये नहीं बताना अब आपको कि गवर्नर किस आर्टिकल के अंदर आता है, आपको ये बताना है कि गवर्नर की पावर्स कौन सी है कौन सी नहीं है। छोटे छोटे पॉइंट्स जो आपके हैं और वो आपको कैसे पता चलेंगे कि यूपी पीसीएस किस तरीके के क्वेश्चन पूछेगा। आप प्रीवियस ईयर की यूपीएससी की बुक उठाइए जिसमें कि ट्वेंटी ईयर्स के क्वेश्चन हो आपके, और आप क्वेश्चंस को एनालाइज कीजिए। Toppers Stop आपको इस चीज़ में हेल्प करेगा क्योंकि हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो है अपनी हर वीडियो के साथ डिस्कस करते हैं। जैसे कि आज मैंने मान लीजिए सोशल रिलीजियस रिफॉर्म्स के ऊपर चैप्टर डिस्कस किया है, तो उससे रिलेटेड यूपीएससी में जो भी पहले क्वेश्चंस आ चुके हैं मैं उनको साथ के साथ डिस्कस करूंगी ताकि आपके जो कंसेप्ट है वो सारे क्लियर होते जाए उसके साथ, ठीक है। तो गाइज प्लीज़ कंसेप्ट्स के ऊपर अच्छे से ध्यान देना, यूपीएससी के क्वेश्चंस को अच्छे से रट लो, 2019 तक के देख लो। देखो 2019 2018 का पैटर्न तो हद से ज़्यादा टफ था, ठीक है, तो उतना टफ पैटर्न तो नहीं आएगा, बट आप 2017 तक के जो क्वेश्चंस है स्टैटिक रिलेटेड क्वेश्चन उनको देख सकते हो। जो करंट अफेयर है, करंट अफेयर पे अब आपको नेशनल लेवल करंट अफेयर पे ध्यान देना होगा, यूपी स्पेसिफिक आप नहीं देंगे ध्यान, क्योंकि देखिए जब इतना अच्छा एग्ज़ाम हो रहा है UPPCS का, इतने टफ लेवल का हो रहा है, ओवरऑल इंडिया से लोग अप्लाई कर रहे हैं, तो UPPCS का स्टैंडर्ड बढ़ना मायने रखता है। तो नेशनल लेवल की आप इंपॉर्टेंस की रखेंगे न्यूज़, जो ऑथेंटिक सोर्सेज है उसके थ्रू Toppers Stop जो है वो वीडियोस बना रहा है। तो और हमारा एम है कि थर्टी फर्स्ट मार्च तक यूपीएससी ईपीएफ और यूपीएससी सिविल सर्विसेज का सिलेबस कंप्लीट करने का। तो जो सिविल सर्विसेज का सिलेबस होगा वही अब आपका सिलेबस होगा, जो कि आपको जून देगी। मैं अगर थर्टी फर्स्ट मार्च तक कह रही हूँ तो मार्च में आपका वो सिलेबस खत्म हो जाएगा, उसके बाद आप जून तक इजीली टेस्ट सीरीज कर सकते हैं। और जो 2019 में कैंडिडेट्स नहीं हुए हैं क्लियर, तो गाइस बिल्कुल बुरा मानने की ज़रूरत नहीं है, कोई बात नहीं, चेंज तो आते हैं, बट जो मतलब मुश्किल चीज़ को जीतता है वही तो रियल विनर होता है। तो आप बिल्कुल भी हार मत मानिए, अच्छे से अपनी प्रिपरेशन कीजिए। Best of luck.